जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आफ्ताब खान और आप देख रहे हैं City Headlines News. दोस्तों, सेकंड बदलापुर होते होते मीरा भाईंदर कहीं ना कहीं बचा। जी हां दोस्तों, कुछ दिनों से आप ये सुन रहे होंगे कि एक स्कूल में बदलापुर में किस तरह से बच्चियों के साथ हैवानियत हुआ और इसका आक्रोश पूरे देश में है, महाराष्ट्र में है। इनफैक्ट कल मीरा भाईंदर में इसके लिए एक नारी न्याय मार्च करके एक कैंडल मार्च निकाला गया। लोगों में आक्रोश है, लोगों में आक्रोश इस बात का है कि आखिर ये सब कुछ कब थमेगा। इसी तरह का एक मामला काशीमीरा पुलिस स्टेशन के हद में आया है, जहां पे एक 10 वर्षीय बच्ची को कई दिनों से आरोपी छेड़ रहा था और आप समझिए कि उस पे कुछ लोगों की नजर पड़ी और कुछ लोगों ने इस पे संज्ञान लिया और पुलिस को खबर की। पुलिस को जैसे ही काशीमीरा पुलिस को इस बात की खबर मिली, काशीमीरा पुलिस स्टेशन के ऑफिसर 5 मिनट के अंदर उस स्पॉट पे पहुंचते हैं और उस आरोपी को कहीं ना कहीं गिरफ्तार कर लिया जाता है। आरोपी का नाम दशरथ कनोजिया बताया जा रहा है। आप आरोपी की अगर उम्र की बात करूं मैं तो 24 से 25 साल के आसपास का उम्र बताया जा रहा है। पता नहीं क्या हो गया है लोगों को, जवान देखो, नौजवान देखो, बूढ़े देखो, किसको ना किसको देखो, बस एक ही कांड, रेप कांड, यानी कि बच्चियों को नोचना खसोटना, महिलाओं को नोचना खसोटना, इसके अलावा और कुछ लगता है इन लोगों को काम नहीं रह गया है। किस तरह की मानसिकता हो गई है। अभी आप कोलकाता रेप केस के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो रूह कांपा देने वाला था। एक लड़की, एक लेडी डॉक्टर, जो डॉक्टर पूरी तरह से बनी भी नहीं थी बेचारी, और उसको किस तरह से नोचा गया, खसोटा गया और उसकी तो हत्या भी कर दी गई। दूसरा इंसिडेंट अगर मैं बताऊं तो बदलापुर, बदलापुर का इंसिडेंट बहुत ही ब्रूटल, बहुत ही क्रूर है, क्योंकि वहां पे छोटी-छोटी बच्चियों के साथ स्कूल में इस तरह का घृणित कार्य हुआ, जिसकी वजह से पूरा बदलापुर सुलग उठा। और बदलापुर सुलगा तो सुलगा, आपको मैं बता दूं कि इसके प्रोटेस्ट करने वालों के ऊपर एफआईआर भी दर्ज हो गया। अब बताइए कि किसी के साथ अगर अन्याय हो रहा है, छोटी बच्चियों के साथ अगर अन्याय हो रहा है और अगर उसके लिए प्रोटेस्ट किया जा रहा है तो क्या उनके ऊपर भी कार्रवाई होनी चाहिए? ऐसा हुआ है बदलापुर में, कई लोग पुलिस हिरासत में हैं कि वो प्रोटेस्ट क्यों कर रहे थे। प्रोटेस्ट अगर छोटी-छोटी बच्चियों के साथ अगर इस तरह की हरकत होगी, इस तरह का घृणित कार्य होगा, तो क्या पुलिस उन प्रोटेस्ट करने वालों के ऊपर कार्रवाई करेगी? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। बहरहाल अगर मीरा भाईंदर की बात करूं मैं तो मीरा भाईंदर की काशी मीरा पुलिस स्टेशन ने बेहतरीन काम किया है, वक्त रहते एक्शन लिया और एक्शन लेते हुए आरोपी को गिरफ्तार कर लिया, आरोपी को सलाखों के पीछे पहुंचा दिया और कहीं ना कहीं सेकंड बदलापुर होने से बच गया। और इसी को लेकर के अगर मैं बात करूं तो इसी सब घटनाओं को लेकर के, कोलकाता को लेकर के, बदलापुर को लेकर के कल महाराष्ट्र बंद का भी ऐलान किया गया है। और ये महाराष्ट्र बंद एक अपील की गई है लोगों से, जनता से, लोगों से कि आप इन बच्चियों के साथ जो क्रूरता हो रहा है, महिलाओं के साथ जो क्रूरता हो रही है, इसके सपोर्ट में आप इस बंद का समर्थन करें। और इस बंद के लिए अगर मीरा भाईंदर की बात करूं मैं तो मीरा भाईंदर के बहुत ही सीनियर लीडर मुजफ्फर हुसैन जी ने भी आवाज उठाई है, आह्वान किया है कि 24 तारीख को बंद का समर्थन कर उन बच्चियों के न्याय में शामिल हों, उन महिलाओं के न्याय में शामिल हों जिनको, जिनके साथ अत्याचार होता जा रहा है। तो दोस्तों ये था अपडेट। अब पता नहीं इन बलात्कारियों को कब कड़ी से कड़ी सजा मिलनी शुरू होगी, जिसकी वजह से, जिसके डर से ये लोग ये हरकत करना छोड़ेंगे। अंत में इतना ही कहेंगे, आप सब अपना ख्याल रखें, एक दूसरे को दुआओं में याद रखें। Thank you so much.